हेलो दोस्तों, welcome to zero I S. Zero I S में आपका स्वागत है दोस्तों। यूपीएससी 2024 Prelims और मेंस को टारगेट करते हुए हम लोगों ने Geography का कोर्स स्टार्ट किया था, जिसमें ऑलरेडी हम लोग छः क्लास ले चुके हैं। आज हमारा सातवां क्लास है दोस्तों। इस लेक्चर को प्रेजेंट कर रहा हूँ मैं दोस्तों, मेरा नाम राहुल बर्नवाल है, मैं ईपीएफओ में सिलेक्टेड ऑफिसर हूँ। साथ ही साथ मैंने यूपीएससी का मेंस 2020 में, यूपीपीसीएस का मेंस 2021 में दिया है दोस्तों। ये लेक्चर हिंदी इंग्लिश दोनों में है, दोनों मीडियम के बच्चे आसानी से इसको पढ़ सकते हैं, बाइलिंगुअल होगा, ठीक है। तो चलिए आज हमारा क्लास नंबर सेवन है। सबसे पहले हम सिलेबस देखते हैं कि क्या क्या चीज़ हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तो आप देखिए, हम लोगों ने अभी तक इंटीरियर ऑफ the earth को अच्छे से पढ़ा है, पी वेव, एस वेव और जो क्रस्ट मेंटल कोर के बारे में डिटेल में डिस्कशन किया था, ठीक है। अर्थक्वेक के बारे में डिटेल में पढ़ा था, ठीक है। कंटिनेंटल थ्योरी जिसमें plate tectonic, sea floor spreading theory, convection theory, उसके बाद कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, ये सबको डिटेल में अच्छे से पढ़ा है। किस तरह से प्लेट टकराते हैं, लिथोस्फीयर क्या होता है, प्लेट टेक्टोनिक्स में कितने टाइप्स के प्लेट होते हैं, कंटिनेंट कंटिनेंट मार्जिन क्या होता है, ओशियन ओशियन क्या होता है, ट्रांसफॉर्म बाउंड्री क्या होता है, सारे के बारे में डिटेल में अच्छे से पढ़ लिए हैं अभी तक। उसके बाद रॉक्स के बारे में पढ़ लिया है, रॉक्स क्या होता है, किस तरह रॉक्स और मिनरल डिफरेंस करता है, उसके बाद कितने टाइप्स के रॉक होते हैं, क्या क्या फीचर है, कब एक रॉक दूसरे में कन्वर्ट होता है, रॉक साइकिल क्या होता है, ये सारा चीज़ अच्छे से हम लोग रॉक्स में पढ़ चुके हैं। कितने टाइप के सेडिमेंट्री रॉक होते हैं, इग्नियस रॉक कितने टाइप के होते हैं, मेटामॉर्फिक रॉक्स क्या होता है, सबके बारे में अच्छे से पढ़े हैं। जियोमॉर्फिक प्रोसेस क्या होता है पढ़ लिए हैं, इंडोजेनिक प्रोसेस क्या होता है, एक्सोजेनिक प्रोसेस क्या होता है, ठीक है। उसके अलावा फिर हम लोगों ने देखा कि इंडोजेनिक के अंदर में क्या क्या स्टेप्स है, फिर एक्सोजेनिक में क्या क्या स्टेप्स है, वेदरिंग कितने टाइप के होते हैं, केमिकल की वेदरिंग क्या होता है, फिजिकल वेदरिंग क्या होता है, बायोलॉजिकल वेदरिंग क्या होता है, मास मूवमेंट्स क्या होता है, ठीक है, उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन किया था जियोमॉर्फिक प्रोसेस में, ठीक। उसके बाद ये जो लैंड फॉर्म्स है, इस टॉपिक को हमने बोला था कि बाद में इसको पढ़ेंगे, इसके लिए एक वीडियो आएगा, तो इसको अभी तक हम छोड़े हैं। अब उसके बाद हम एटमॉस्फेयर शुरू किए थे, तो एटमॉस्फेयर का कंपोजिशन क्या होता है, स्ट्रक्चर क्या है, अलग अलग चार लेयर होते हैं, चारों लेयर का विशेषता क्या है, उसके बारे में डिटेल में पढ़ लिए थे। उसके बाद जो हीट बजट है उसको हम बाद में देखेंगे, एनिमेशन के थ्रू इसको हम समझाएंगे आपको। उसके बाद एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन किए थे, जिसमें मैंने आपको जेट स्ट्रीम्स के बारे में बताया था, ठीक है। साथ ही साथ जो ट्रेड विंड्स है, north east trade wind, south east trade winds, उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन किया था। प्रेशर बेल्ट के बारे में डिटेल में पढ़े थे। वेस्टर्लीज क्या होता है, क्यों वेस्टर्लीज साउथ साउथ हेमिस्फीयर में स्ट्रांग है, क्यों नॉर्थ हेमिस्फीयर में कम है, कमज़ोर है। फिर फ्यूरियस फिफ्टीज क्या होता है, स्क्रीमिंग सिक्सटीज क्या होता है, सारे के बारे में डिटेल में अच्छे से पढ़े थे, ठीक है। <clears throat> आज के टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे साइक्लोन्स के बारे में, ठीक है। ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या होता है, टेम्परेट साइक्लोन क्या होता है, दोनों आपस में किस तरह से डिफ्रेंशिएट है, आई क्या होता है, आई वॉल क्या होता है, ट्रॉपिकल साइक्लोन कैसे बनता है, क्या क्या कंडीशन है, किस तरह से उसका नाम रखा जाता है, ये सारा चीज़ पढ़ेंगे। उसी तरह से टेम्परेट साइक्लोन क्या होता है, <clears throat> दोनों में क्या डिफरेंस है ट्रॉपिकल और टेम्परेट में, टेम्परेट साइक्लोन कहाँ पे आता है, वहाँ पे क्यों आता है, उसके बारे में पढ़ेंगे टेम्परेट साइक्लोन वाले चैप्टर में। फिर हम लोग पढ़ेंगे एयर मास के बारे में आज, ठीक है। एयर मास क्या होता है, एयर मास के कितने टाइप्स होते हैं, एयर मास किसी पार्टिकुलर प्लेस में बनने के लिए क्या क्या कंडीशन चाहिए, वो है एयर मास का टॉपिक्स, ठीक है। और फिर हम पढ़ेंगे फ्रंट के बारे में, फ्रंट क्या होता है, कोल्ड फ्रंट क्या होता है, वार्म फ्रंट क्या होता है, सेक्लूडेड करंट <clears throat> front क्या होता है, ठीक है, स्टेशनरी फ्रंट क्या होता है, डेसिपेटिंग फ्रंट क्या होता है, उसके बारे में हम लोग फ्रंट्स में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज का हमारा जो टारगेट है वो है साइक्लोन को पढ़ना, जिसमें हम लोग ट्रॉपिकल साइक्लोन, टेम्परेट साइक्लोन को अच्छे से पढ़ेंगे। फिर हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों, <clears throat> देखिए ट्रॉपिकल साइक्लोन के बाद हम लोग पढ़ेंगे फ्रंट के बारे में। फ्रंट के बारे में जब पढ़ लेंगे उसके बाद हम टेम्परेट साइक्लोन में पढ़ेंगे को पढ़ेंगे आज, और फिर हम एयर मास के बारे बारे में पढ़ेंगे। तो आज हमारा चार टॉपिक है, एक है साइक्लोन, ठीक है, जिसमें दो पढ़ेंगे, उसके बाद फ्रंट और एयर मास, टोटल चार टॉपिक्स को हम पढ़ेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो लेक्चर आएगा उसमें हम लोग El Nino, La Nina, ENSO, Indian Ocean dipole के बारे में पढ़ेंगे। तो हमारा इस तरह से जो एटमॉस्फेयर वाला जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। बस इसमें बचेगा आपका लैंड फॉर्म्स एक टॉपिक बचेगा और दूसरा हमारा हीट बजट बचेगा। फिर हम लोग ओशियनोग्राफी शुरू करेंगे नेक्स्ट एक लेक्चर के बाद, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आज हमारा क्लास नंबर सेवेंथ है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इतना सारा चीज़ हम अच्छे से आपको पढ़ा पढ़ा के समझा दिए हैं, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगा। अगर ये लेक्चर आप कर लेते हैं कंप्लीट GEOGRAPHY का और N C R T eleven twelfth का पढ़ लीजिए, दो चार ठो जो है, इलेवन का दो, ट्वेल्थ का दो, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। सारे चीज़ों को बहुत अच्छे से समझाया गया है, एकदम सिंपल भाषा में, बाइलिंगुअल लैंग्वेज में, हिंदी इंग्लिश दोनों में कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगा, ठीक है। और कोई भी अगर आपको डाउट होता है तो आप दोबारा से पूछ सकते हैं, आपको मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको वो क्लियर कर दूंगा, ठीक है। मैं बस यही चाहता हूँ कि आप बस पढ़ते रहो, ठीक है, और आपको कुछ नहीं करना है। उसी तरह से मैंने आपको जो है इन्वायरमेंट पढ़ा दिया है, इकोनॉमिक्स पढ़ा दिया है, पॉलिटी पढ़ा दिया है, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पढ़ा दिया है, ठीक है। GEOGRAPHY हमारा चल रहा है, सी सेट चल रहा है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन prelims का चल रहा है, ठीक है। GEOGRAPHY आपका सात से आठ दिन में कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग साइंस टेक करेंगे जो बीस से पच्चीस दिन में कंप्लीट हो जाएगा, तो आपका पूरा जीएस का पोर्शन आपका prelims के लिए कंप्लीट हो जाएगा। सी सेट भी आपका दिसंबर से या मैक्सिमम पंद्रह जनवरी तक पूरा ख़त्म हो जाएगा। फिर हम लोग पंद्रह जनवरी से लेके पंद्रह मई तक जो हमारे पास पाँच महीने का समय बचेगा उसमें रगड़ के पूरा फिर सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो सारा चीज़ आप देख सकते हैं, सारे का प्लेलिस्ट मैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, तो वहाँ से आप ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है दोस्तों। तो सबसे हम लोग पहले पढ़ते हैं साइक्लोन के बारे में। साइक्लोन को बोलते हैं हिंदी में चक्रवात। वात का मतलब होता है वायु और चक्र मतलब साइकिल। तो जब वायु सर्कल में घूमता है इस तरफ से क्लॉकवाइज, मतलब घड़ी का दिशा में घूमेगा तो उसको क्लॉकवाइज बोलेंगे या एंटी क्लॉकवाइज, तो इसको हम लोग साइक्लोन बोलते हैं, ठीक है, समझ में आया।
तो ये क्लॉकवाइज हुआ, क्योंकि देखिए घड़ी भी इस तरह से मुड़ घूमता है कांटा, और ये भी साइक्लोन इस तरफ से मुड़ रहा है, तो ये क्लॉकवाइज हुआ, ठीक है। <clears throat> इसको हम लोग बोलेंगे एंटी साइ एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, क्योंकि ये उल्टा जा रहा है घड़ी के डायरेक्शन में, ठीक है। तब देखिए जो साइक्लोन होता है उसके दो टाइप्स होते हैं, एक को बोलते हैं हम लोग ट्रॉपिकल साइक्लोन, उष्णकटिबंधीय चक्रवात, ठीक है, और एक को बोलते हैं टेम्परेट साइक्लोन। हिंदी में देख लीजिएगा इसको क्या बोलते हैं, ठीक है, ट्रॉपिकल साइक्लोन है, टेम्परेट साइक्लोन। तो देखिए अब हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। पहला हमारा है ट्रॉपिकल साइक्लोन, मतलब उष्णकटिबंधीय चक्रवात, उष्णकटिबंधीय चक्रवात, ठीक है। बहुत आसान टॉपिक है, एकदम आसानी से समझ में आ जाएगा आपको। तो देखिए ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या होता है दोस्तों, ये बहुत वायलेंट, बहुत मतलब उग्र एक स्टॉर्म होता है, हवा का झोंका होता है, ठीक है, एकदम हवा का लहर टाइप आप समझ लीजिए। जो हमारा जो ट्रॉपिकल ओशियनिक एरिया है, जो समुद्री एरिया है, और ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल मतलब 23 डिग्री नॉर्थ और 23 डिग्री साउथ। तो अगर हम ये ग्लोब बनाएंगे तो ये हमारा इक्वेटर होगा, तो ऊपर होगा कर्क रेखा तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में, और नीचे होगा मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री साउथ में। तो ये वाला जो बीच वाला एरिया है इसको हम लोग बोलते हैं ट्रॉपिकल एरिया। क्या बोलते हैं? Tropical area. देखिए, और बीच ये जो एरिया है ना, इसको इसको इक्वेटोरियल एरिया बोलते हैं। तो इक्वे जहाँ जहाँ इक्वेटर है वहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन नहीं आता है। क्यों नहीं आता है हम अभी आपको बताएंगे, लेकिन याद रखो इक्वेटर के बाहर और तेईस डिग्री के इर्द गिर्द ही ट्रॉपिकल साइक्लोन आता है। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या है? एक वायलेंट स्टॉर्म है जो ट्रॉपिकल ओशियनिक एरिया में आएगा, मतलब ऐसा एरिया जो ट्रॉपिक्स में हो और प्लस समुद्र में हो, पानी ज़रूर चाहिए ट्रॉपिकल साइक्लोन के लिए, ठीक है। उसके बाद ये जब साइक्लोन ओशियनिक एरिया में डेवलप होता है तो उसके बाद वो कोस्ट की ओर, जो समुद्री तट है उसकी ओर मूव करता है, ठीक है, और बहुत तेज़ी से, तेज़ से हवा चलता है, वायलेंट स्टॉर्म्स चलता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा बारिश होता है, हेवी रेनफॉल होता है और तेज़ी से हवा भी चलता है, स्ट्रॉन्ग विंड्स। तो आप बोलेगा ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या होता है, तो आप बोलेंगे ट्रॉपिकल साइक्लोन्स वायलेंट स्टॉर्म्स होता है जो oceanic area, tropical oceanic area में ओरिजिनेट करता है और फिर वहाँ से तट की ओर मूव करता है और अपने साथ बहुत ज़्यादा वर्षा, तेज़ हवाएं लेके आता है, उसको हम लोग बोलते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन, ठीक है। जैसे अगर हम इंडिया का मैप बनाएंगे, ठीक है, ये इंडिया का मैप है मान लो, तो साइक्लोन हमेशा ट्रॉपिकल साइक्लोन पानी में होगा, उसके बाद पानी के बाद ये कोस्ट की ओर मूव करेगा और तेज़ हवा के साथ और खूब सारा बारिश के साथ ये कोस्ट के से टकराएगा और थोड़ा थोड़ा फिर अंदर जाएगा, फिर ख़त्म हो जाएगा। तो मतलब ट्रॉपिकल साइक्लोन के लिए पानी ज़रूर चाहिए, ठीक है। अब हम देखेंगे कि क्या क्या कंडीशन है ट्रॉपिकल साइक्लोन के लिए, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे कि ट्रॉपिकल साइक्लोन बनने के लिए क्या क्या फेवरेबल कंडीशन, मतलब उपयुक्त जो है स्थिति चाहिए कि तभी ट्रॉपिकल साइक्लोन बनेगा। तो पहला हमने बता दिया आपको कि ओशियन होना चाहिए, ठीक है, और कैसा ओशियन, गर्म ओशियन, ठीक है, तो वार्म ओशियन होना चाहिए, ठीक है, जिसका टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक होगा या उतना होगा, और उसका एरिया बहुत बड़ा होना चाहिए। एरिया क्या होना चाहिए, लार्ज, ठीक है। इसका मतलब तालाब उलाब में साइक्लोन नहीं बनेगा, ट्रॉपिकल साइक्लोन। ट्रॉपिकल साइक्लोन बनने के लिए पहला सबसे जो इम्पोर्टेंट कंडीशन है कि वो <clears throat> बड़ा सा ओशियन चाहिए जो गर्म चाहिए, 27 डिग्री सेल्सियस से ऊपर का टेम्परेचर होना चाहिए, ठीक है, और आपका एरिया क्या होना चाहिए, बड़ा। दूसरा है कोरियोलिस फोर्स रहना चाहिए। मैंने बताया था कोरियोलिस फोर्स एक फोर्स होता है, एक बल होता है जो पृथ्वी के अपने एक्सिस के चारों तरफ घूमने घूमने के कारण बनता है, उसको हम लोग बोलते हैं कोरियोलिस फोर्स, ठीक है। तो जो कोरियोलिस दोस्तों फोर्स होता है ये इक्वेटर में जीरो होता है, ठीक है, और पोल में मैक्सिमम होता है। तो अब देखिए जब इक्वेटर में जीरो होता है तो बताइए इक्वेटर में पानी तो है, ओशियन है, वार्म भी है, टेम्परेचर भी सत्ताईस डिग्री सेल्सियस है, एरिया भी बहुत बड़ा है, लेकिन वहाँ पे कोरियोलिस फोर्स जीरो है, ठीक है। तो कोरियोलिस फोर्स अगर जीरो है तो क्या वहाँ साइक्लोन बनेगा? नहीं बनेगा। इसीलिए जो इक्वेटर होता है, ठीक है, वहाँ पे साइक्लोन, कौन सा साइक्लोन, ट्रॉपिकल साइक्लोन नहीं बनता है। क्यों? क्योंकि कोरियोलिस फोर्स कितना है, जीरो है। अच्छा, पोल में तो कोरियोलिस फोर्स मैक्सिमम है, लेकिन ये बताइए पोल ठंडा जगह है कि गर्म जगह है? <clears throat> ध्रुव, ध्रुव ठंडा या गर्म है? ठंडा है, तो वहाँ पे वार्म ओशियन नहीं मिलेगा, इसलिए पोल में भी नहीं मिलता। इसीलिए मैक्सिमम जो साइक्लोन आपको बनता है वो ट्रॉपिकल एरिया में बनता है, तेईस डिग्री नॉर्थ और तेईस डिग्री साउथ के बीच में, लेकिन इक्वेटर में नहीं बनता है क्योंकि वहाँ पे कोरियोलिस फोर्स नहीं है। कोरियोलिस फोर्स क्या होता है? पृथ्वी अपने जब एक्सिस की तरफ घूमती है तब होता है। ये हमारा इक्वेटर है, ये पोल है, तो आप इक्वेटर से जब पोल की तरफ जाएंगे तो हमारा कोरियोलिस फोर्स क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है। चलिए हो गया। उसके बाद तीसरा जो चीज़ चाहिए कोरियोलिस फोर्स मतलब साइक्लोन को बनने के लिए, वो चाहिए कि देखिए अब जब समुद्र है वो गर्म हो रहा है, गर्म होने के बाद उसका जो भाप पानी है भाप बन के ऊपर उठ रहा है, तो इसीलिए स्ट्रॉन्ग वर्टिकल विंड चाहिए। स्ट्रॉन्ग वर्टिकल विंड्स मतलब तेज़ी से हवा गर्म होके ऊपर उठे, फिर बादल ठंडा होके ना पानी बादल का निर्माण करे, फिर उठते रहना चाहिए, तभी तो इधर से हवा आते रहेगा इधर से और ये घूमता रहेगा, है ना। तो इसीलिए तीसरा कंडीशन है स्ट्रॉन्ग वर्टिकल विंड होना चाहिए, लेकिन उसमें वेरिएशन नहीं होना चाहिए, मतलब ज़्यादा अंतर नहीं होना चाहिए। वर्टिकल विंड्स हमेशा क्या रहना चाहिए, स्ट्रॉन्ग। वेरिएशन का होने का मतलब ऐसा नहीं कि एक समय बहुत स्ट्रॉन्ग है फिर कमज़ोर हो जाए, तो वैसे तो साइक्लोन पे इफेक्ट पड़ेगा, इसीलिए ट्रॉपिकल साइक्लोन के लिए स्ट्रॉन्ग वर्टिकल विंड्स होना चाहिए, ठीक है। अगर ये पॉइंट अगर समझ में नहीं आया तो आगे समझ में आ जाएगा, अभी बस इसको ध्यान में रखिए। चौथा है लो प्रेशर होना चाहिए। कहाँ पे? ओशियन में, ठीक है, लो प्रेशर होना चाहिए, ठीक है। लो प्रेशर होगा कहीं पे, लो प्रेशर कब होता है? जब हवा उठ के इससे गर्म होकर ऊपर चल जाती है तो ये स्थान खाली हो जाता है, तो यहाँ पे लो प्रेशर हो जाता है। तो अगल बगल जो हवा है वो ये खाली जगह को भरने के लिए आएगा इधर इधर, ठीक है, इसीलिए तभी तो फिर साइक्लोन बनेगा ना। अभी इधर से हवा आया फिर कोरियोलिस फोर्स के कारण मुड़ जाएगा, ठीक है, और साइक्लोन बन जाएगा। तो इसीलिए लो प्रेशर होना चाहिए कहाँ पे? ओशियन में, ठीक है, तभी बगल से हाई प्रेशर से हवा आएगा और यहाँ से घूम घूम के मूव करते रहेगा, ठीक है। वर्टिकल विंड क्यों चाहिए? वर्टिकल विंड मदद करेगा ये लो प्रेशर को और स्ट्रांग होने में, क्योंकि हवा गर्म होकर जितना ऊपर उठते जाएगा उठते जाएगा उतना ये जगह खाली होते जाएगा और बगल से हवा आते जाएगा और भरेगा, तो और भी साइक्लोन बनते जाएगा, ठीक है। तो ये वर्टिकल विंड्स और ये वाला दोनों लिंक है। और लो प्रेशर क्यों बन रहा है? क्योंकि ओशियन क्या है? गर्म, गर्म होके ठंडा हो, गर्म होके ऊपर हवा उठेगा, ठीक है, तो गर्म होकर ऊपर उठा उठेगा हवा तो नीचे वाला स्थान क्या हो जाएगा? खाली, और लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा। तो सब पॉइंट एक दूसरे से लिंक है, ठीक है। पांचवा जो है पॉइंट वो है अपर जो वो एयर होना चाहिए वो डाइवर्ज करना चाहिए। तो मतलब क्या है अभी समझ में आ जाएगा। जैसे यहाँ लो प्रेशर क्रिएट हुआ ओशियन में, ये हवा ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, तो हवा जब वो ऊपर जाएगा तो ठंडा हो जाता है, ठंडा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? भारी, भारी हो जाएगा, तो यहाँ पे हाई प्रेशर क्रिएट हो जाएगा। तो हाई प्रेशर में क्या होता है? हवा दूर जाता है। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जहाँ भी लो प्रेशर बना हुआ है तो वहाँ से वहाँ हवा इंटर करेगा, और जहाँ हाई प्रेशर बना हुआ है तो वहाँ से हवा दूर जाता है। तो यहाँ लो प्रेशर बना हुआ है, हवा इससे ऊपर उठेगा, यहाँ से हवा क्या हो रहा है? इधर इधर आ रहा है, ठीक है। तो हवा ठंडा हो गया, ये सॉरी गर्म हो गया, ऊपर उठा ऊपर उठा ऊपर उठा, ठंडा हो गया, ठंडा होने के बाद क्या हो जाता है? भारी, भारी होगा तो यहाँ पे हाई प्रेशर बन जाएगा, और जैसे ही हाई प्रेशर बनेगा यहाँ से हवा फिर दूर जाने लगेगा, और यही हवा फिर ठंडा होकर नीचे आ जाएगा। समझ में आ रहा है ना? भारी होगा तो ठंडा हो गया, ठंडा हो गया तो ठंडा हो गया तो भारी हो गया, भारी हो गया तो नीचे आ जाएगा। तो इसी को हम लोग ऊपर वाला जो लेयर है, ठीक है, जहाँ पे नीचे तो लो प्रेशर बना है ओशियन पे, फिर जब हम आकाश की तरफ जाएंगे एयर में तो हमारा अपर एयर डाइवर्जेंस हो रहा है, मतलब हाई प्रेशर क्रिएट हो रहा है, और यहाँ से हवा क्या होगा? डाइवर्ज, डाइवर्ज मतलब दूर जा रहा है। तो ये पांच कंडीशन है जिसके कारण हमारा साइक्लोन बनता है, इसके ट्रॉपिकल साइक्लोन बनता है। एक अगला है कि ह्यूमिडिटी होना चाहिए, ह्यूमिडिटी जितना ज़्यादा ह्यूमिडिटी होगा हवा में, नमी होगा, उतना ज़्यादा साइक्लोन बनेगा। क्यों बनेगा हम अभी आपको बताएंगे कि, कि देखिए ये हवा है, ठीक, मतलब ये लो प्रेशर है, यहाँ से हवा ऊपर उठा ऊपर उठा, इसमें बहुत सारा मॉइस्चर है, मॉइस्चर, तो मॉइस्चर होगा मतलब ह्यूमिडिटी है, तो ये हवा क्या करेगा, कंडेंसेशन होगा। क्या होगा इसका, कंडेंसेशन। कंडेंसेशन मतलब जब भी हवा में मॉइस्चर रहता है, ठीक है, तो वो आपस में सिकुड़ जाता है और पानी जो है एक ड्रॉपलेट का स्थान ले लेता है, मतलब ड्रॉपलेट बन जाता है वाटर का, ठीक है। तो पहले जो गैस था वाटर वेपर, उसमें बहुत सारा पानी था, तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हुआ। तो जब भी वो कोई चीज़ गैस है लिक्विड में कन्वर्ट होता है तो अपना जिसमें अंदर में, अब बताइए लिक्विड में ज़्यादा एनर्जी रहता है या गैस में? गैस कब बना है? जब आप किसी चीज़ को गर्म किए तो मतलब गैस गर्म होता है, लिक्विड ठंडा होता है, राइट। इसलिए चावल आप पकाते हैं तो भाप में ज़्यादा एनर्जी होता है, ना कि गर्म पानी में उतना, ठीक है। इसलिए हम लोग टरबाइन वर्बाइन चला के जब बिजली बनाते हैं तो हम लोग भाप से बनाते हैं, पानी से नहीं चलाते हैं, ठीक है ना, जनरली, ठीक है। तो गैस में ज़्यादा एनर्जी होता है, तो जब वाटर वेपर में पानी था, ठीक है, तो वो ऊपर उठता उठ गया, उठता गया, ठंडा हो गया। ठंडा होने के बाद कारण वो कंडेंसेशन होकर लिक्विड बनाएगा, वाटर का वेपर बनाएगा। तो गैस में ज़्यादा एनर्जी था, वही लिक्विड में जब कन्वर्ट हो गया तो जो एक्स्ट्रा एनर्जी था वो अगल बगल रिलीज हो गया हीट के फॉर्म में, ठीक है। और ये वाला हीट क्या करेगा, फिर ऊपर से हवा आ रहा है तो उसको क्या करेगा, गर्म करने के काम करेगा और हवा ऊपर उठते जाएगा, ठीक है। उसी को हम लोग बोलते हैं क्या, कंडेंसेशन हो रहा है, ठीक है, और हवा ऊपर उठते जा रहा है। तो जितना हवा ऊपर उठेगा उतना स्ट्रांग बादल का निर्माण होगा, ठीक है, क्लाउड का निर्माण होगा, और उस क्लाउड को हम लोग बोलेंगे cumulo nimbus cloud, nimbus, cumulo nimbus cloud. समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है कि नहीं? देखिए लो प्रेशर क्रिएट हुआ, हवा ऊपर उठा, ऊपर उठता गया, उठता गया, हवा फिर ठंडा हो गया। ठंडा होने के बाद वो वाटर का, वाटर वेपर जो था वो लिक्विड ड्रॉपलेट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो हवा ऊपर उठते गया, उठते गया, कंडेंसेशन हुआ। कंडेंस होने के बाद जो भी वाटर वेपर में एनर्जी था, ठीक है, वो रिलीज हुआ अगल बगल। तो बगल अगल बगल एनर्जी है तो ये क्या करेगा, फिर से हवा को गर्म करेगा, गर्म करेगा तो हवा और ऊपर उठता जाएगा, उठता जाएगा, फिर और ऊपर ठंडा होगा, बादल निर्माण करेगा, फिर फिर वो एनर्जी रिलीज करेगा, फिर हवा गर्म करेगा, फिर ठंडा होगा, फिर बादल निर्माण करेगा। तो ऐसे करके बहुत ऊंचा क्लाउड बन जाता है और उस क्लाउड में बहुत सारा पानी होता है, ठीक है। क्यों पानी होता है? क्योंकि वो जो है समुद्र से मॉइस्चर लेके ऊपर उड़ रहा है, ठीक है। तो बहुत सारा पानी भी होगा और बहुत ऊंचा क्लाउड होगा। वैसे ही बादल को हम लोग बोलते हैं क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड। समझ में आ गया? बहुत सिंपल, बहुत कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट था, लेकिन मैंने आपको बहुत आसानी भाषा में उसको समझा दिया। तो ये छः स्टेप है दोस्तों, मतलब छः जो है हमारा कंडीशंस है जिसके कारण साइक्लोन बनता है, ट्रॉपिकल साइक्लोन। याद रखिएगा हम बात कर रहे हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन का, टेम्परेट साइक्लोन का बात नहीं हो रहा है, ठीक है। अब हम देखिए ट्रॉपिकल साइक्लोन जैसे ये तो मैंने आपको बता दिया किस तरह से बनता है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं कि मैकेनिज्म, मतलब किस तरह से वो बन रहा है, ठीक है।
तो सबसे पहले देखिए ट्रॉपिकल साइक्लोन जो होता है आखिरी जो हमारा ये होता है आ, क्या बोलते हैं, गर्मी, गर्मी का मौसम उसमें बनता है, मतलब लेट समर में बनता है, मतलब समर जब ख़त्म होने को रहेगा उसमें बनेगा, ठीक है। तो इंडिया में समर कब रहता है बताइए, मतलब समझ लीजिए कि जून में, तो जून जुलाई में बारिश होता है, तो साइक्लोन इसी समय आता है लेट समर में, ठीक। और कहाँ पे आता है, तो ट्रॉपिकल एरिया में आता है, ट्रॉपिकल एरियाज में, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या होता है, तो समुद्र बहुत गर्म होता है, होता है कि नहीं होता है? तो ये मान लीजिए हमारा समुद्र है, ठीक है। तो सु, तो सुन सूरज के कारण पानी जो है गर्म हो रहा है। जब भी पानी गर्म होगा तो भाप बन के ऊपर उठेगा, ऊपर उठेगा। तो जब भी भाप बन के उठे ऊपर उठेगा तो ये वाला जो नीचे स्थान था वो खाली हो गया, क्योंकि भाप बन के ऊपर उठ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्रिएट हो गया, लो प्रेशर। क्या क्रिएट हो गया, लो प्रेशर। तो जब भी लो प्रेशर है तो अगल बगल कहीं हाई प्रेशर होगा, होगा कि नहीं होगा, हाई प्रेशर। तो यहाँ पे हवा का नहीं है, खाली हो रहा है, ऊपर उड़े रहा है, तो हाई प्रेशर से जो हवा है इस तरफ जाएगा, इधर भी हाई प्रेशर से इधर जाएगा, लो प्रेशर की जगह को भरने के लिए, ठीक है। तो high pressure low pressure create हो जाता है। तो लो प्रेशर क्रिएट हुआ, उस जगह को भरने के लिए हाई प्रेशर से हवा आते गया। तो जब लो प्रेशर का हवा ऊपर उठ रहा है, उठ रहा है तो वो गर्म है और हल्का है। जो भी चीज़ गर्म होता है हल्का होता है। जिससे आप खाना बनाते हैं तो कुकर का में जो आप बनाते हैं तो क्या होता है, कुकर में अंदर हीट है, गर्म है, तो उसका हवा ऊपर उठता है, लेकिन सीटी लगा हुआ है इसलिए सीटी उड़ जाता है ऊपर, है कि नहीं। तो गर्म हवा, हवा जो हवा ऊपर उठ रहा है वो कैसा है, वार्म है और हल्का है, लाइट है, ठीक है, ऊपर उठ रहा है। ऊपर उठने के बाद कुछ देर बाद क्या होगा, ये जो हवा है ठंडा होगा, होगा कि नहीं होगा, हवा ऊपर उठेगा ठंडा होगा। तो ठंडा जब होगा तो इसमें जो वाटर, अब ये हवा ऊपर जब उठ रहा है तो अपने साथ वाटर वेपर को भी, वाटर वेपर को भी, तो ऊपर जो हवा उठ रहा है अपने साथ वाटर वेपर को भी लेके जा रहा है। क्यों लेके जा रहा है, क्योंकि ये ओशियन में बन रहा है। तो ओशियन में भी जो पानी है, जो हवा है वो अपने साथ पानी को भी लेके जाएगा, वाटर वेपर को भी। तो जब जैसे ही ऊपर हवा ठंडा होते जाएगा तो अपने साथ जो पानी को लेके जा रहा है वो पानी को छोड़ देगा, क्योंकि गर्म हवा में ही पानी वाटर वेपर को ले जाने का क्षमता होता है। जैसे ही हवा ऊपर उठेगा तो इसके साथ जो वाटर वेपर है वो क्या होगा, अपने को छोड़ देगा वाटर वेपर। तब ऊपर में क्या होता है कि जो वाटर वेपर है वो एक साथ जमा होते रहता है, जमा होते रहता है, ठीक है, और बादल का निर्माण करते रहता है। अब जब ये हवा ठंडा होके वाटर वेपर का निर्माण किया, ठीक है, और हवा ठंडा हो गया, तो हवा ठंडा होने का कारण, हवा ठंडा कब होता है, जब ये इसके पास जो भी एनर्जी था वो क्या करेगा, छोड़ देगा, बगल अगल बगल एनर्जी था वो क्या कर देगा, रिलीज कर देगा। तो अब क्या है कि ऊपर में बहुत सारा एनर्जी है, तो ये एनर्जी क्या करेगा, फिर से जो हवा आ रहा है नीचे से, अब जो ठंडा होने वाला था उसको क्या करेगा, गर्म करेगा। तो अब हवा जो है थोड़ा दूर और ऊपर जाएगा और ऊपर जाके फिर ठंडा होगा, फिर एनर्जी का रिलीज करेगा, तो फिर उसके ऊपर जो है बादल का निर्माण होगा पानी वाला। फिर एनर्जी रिलीज किया, फिर नीचे से हवा आ रहा है, तो हवा फिर अगले लेवल में जो है जमेगा, पानी के रूप में कंडेंसेशन होगा। तो ऐसे करके बहुत ऊंचा जो है बादल का निर्माण हो जाता है और ये प्रोसेस चलते रहता है जब तक नीचे लो प्रेशर बनता रहेगा, हवा उठता रहेगा, तो बहुत ऊंचा जो है क्लाउड बन जाता है, ठीक है। उसी क्लाउड को हम लोग क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बोलते हैं, ठीक है। समझ में आ गया। तो कंडेंसेशन के बाद हीट अपना रिलीज करेगा और पानी जो है कंडेंस होते रहेगा, होते रहेगा। उसका जब पानी का वे, बादल का वेट वजन जब बहुत ज़्यादा होता है फिर बारिश होता है भयंकर वाला। तो ये प्रोसेस कंटिन्यू होते रहता है जब तक यहाँ पे लो प्रेशर बनता रहेगा। तो ये पूरा जो है प्रोसेस था किसका, ट्रॉपिकल साइक्लोन को बनने का। क्लियर है। अब देखिए जो हाई प्रेशर से, जैसे यहाँ हमारा लो प्रेशर बना और इधर से हाई प्रेशर से जो हवा आ रहा है दोस्तों इधर से, तो हवा जो है सीधा नहीं आता है, ठीक है, ऐसे नहीं कि सीधा सीधा आएगा। हवा क्या करता है, कोरियोलिस फोर्स के कारण मुड़ जाता है। कोरियोलिस फोर्स है, कोरियोलिस फोर्स क्या करता है, हवा को मोड़ देता है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था राइट जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, ठीक है, उसमें right hand side Coriolis force मुड़ता है और साउदर्न हेमिस्फीयर में कोरियोलिस फोर्स के कारण जो हवा जो है लेफ्ट हैंड साइड मुड़ता है, ठीक है। तो हवा ऐसे ना मुड़ के घूम के हवा जो है ऐसे करके घूम के हवा जो है इसमें इंटर करती है, ठीक है। समझ में आया। तो हवा सीधा इंटर नहीं करता, घूम के करता है। यह एक चीज़ आप याद कर लीजिएगा, जो एंटी साइक्लोन होता है, ठीक है, वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज होता है, ठीक है। एंटी साइक्लोन जो होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज होता है। एंटी साइक्लोन मतलब बीच में अगर हाई प्रेशर है तो यहाँ से हवा जो है बाहर जाती है, तब एक ये बनता है हमारा, इसको हम एंटी साइक्लोन बोलते हैं। और जब बीच में लो प्रेशर होता है और हवा उसमें इंटर करता है तो उसको हम लोग बोलते हैं साइक्लोन, ठीक है। तो जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर होता है उसमें जो एंटी साइक्लोन ये बन रहा है वो क्लॉकवाइज होगा, मतलब हवा इससे क्या करेगा, ऐसे करके हवा मुड़ेगा, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके। मतलब ये अगर हाई प्रेशर है तो हाई प्रेशर हवा जब बाहर जाएगा, क्योंकि हाई प्रेशर से हवा क्या होता है, बाहर जाता है। तो अब देखिए ये किस तरफ से मुड़ रहा है, क्लॉकवाइज है ना, ऐसे मुड़ रहा है ना, ऐसे ऐसे ऐसे। देखिए इसका डायरेक्शन इस तरफ है, इसका डायरेक्शन इस तरफ है। तो वही मैं बता रहा हूँ कि एंटी, इसको हम लोग बोलिए एंटी साइक्लोन, क्यों बोले कि बीच में हाई प्रेशर है। तो एंटी साइक्लोन जो होता है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, अगर हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का बात करेंगे तो वहाँ पे क्लॉकवाइज होता है, ठीक है। उसी तरह से जो साइक्लोन बनता है साइक्लोन जो बनता है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज बनता है। तो जो साइक्लोन बनता है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो कैसा होता है, क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज। कैसा होता है, एंटी क्लॉकवाइज, याद रहेगा। तो जो एंटी साइक्लोन बनता है मतलब बीच में अगर हाई प्रेशर है तो वहाँ से अगर कोई साइक्लोन निकला है उसको बोलते हैं एंटी साइक्लोन। तो वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज होता है और साइक्लोन जो होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज होता है, मतलब घड़ी के सुई के विपरीत दिशा में। तो ये अगर मेरा लो प्रेशर है तो जो साइक्लोन बनेगा वो अभी देखो जब लो प्रेशर होता है तो उसमें हवा क्या होता है, अंदर जाता है उसमें तो बाहर जाता है। मैंने भी बताया लो प्रेशर में होता है तो हवा दूर से हवा भरने भरता है इसको। तो जब भी हवा दूर से भरेगा तो किस डायरेक्शन में भरेगा, एंटी साइक्लोन में, एंटी क्लॉकवाइज में। तो एंटी क्लॉकवाइज ऐसे होता है या ऐसे होता है, घड़ी कैसे मूव करता है, कांटा ऐसे मूव करता है, ऐसे ऐसे, तो ये हमारा क्लॉकवाइज हुआ। एंटी क्लॉकवाइज ऐसे उल्टा। तो जब भी हवा लो प्रेशर में भरेगा तो हवा हवा सीधा नहीं भर के कैसा भरेगा, कोरियोलिस फोर्स के कारण मुड़ जाएगा, ठीक है। मुड़ने के बाद इस डायरेक्शन में हवा उसको भरेगा, ऐसे ऐसे, समझ रहे हो, मतलब अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब ऐसे, समझ रहे हो कि नहीं, इस डायरेक्शन में, ठीक है। तो वो चीज़ आप याद रखेंगे, ठीक है। इस तरह से हवा घूमता है। देखिए ये इसका डायरेक्शन कैसा है, ऐसे एंटी क्लॉकवाइज, इसका कैसे है एंटी क्लॉकवाइज, इसका कैसे एंटी। तो याद रखिएगा जो साइक्लोन होता है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज होता है, और जो एंटी साइक्लोन होता है बीच में जब हाई प्रेशर है तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज होता है। बस ये थोड़ा याद कर लो, क्यों होता है, कोरियोलिस फोर्स के कारण, खत्म, ठीक है। अब देखिए तो ये हो गया कि ट्रॉपिकल साइक्लोन बनता कैसे है और ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है हमारा आ, बनता कैसे है और कैसे वो ट्रैवल करता है, ठीक है, और क्या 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 उसका फीचर है। अब देखिए ट्रॉपिकल साइक्लोन का अगर हम स्ट्रक्चर का बात करेंगे कि वो दिखता कैसे है, तो ट्रॉपिकल साइक्लोन में दो पार्ट होता है, एक को बोलते हैं आई वॉल, ठीक है, और एक होता है आई, ठीक है। तो अगर हम ट्रॉपिकल साइक्लोन बनाएंगे, ठीक है, तो बीच वाला जो पोर्शन होता है उसको हम लोग आई बोलते हैं, क्या बोलते हैं, आई, ठीक है। और आई के बगल वाला जो एरिया होता है, ये देखिए अगर हम बनाएं अच्छे से थोड़ा, ठीक है, एनसीईआरटी में भी ये फोटो दिया है जो भी हम बनाने जा रहे हैं।
ठीक है, तो बीच वाला जो ये साइक्लोन है, ठीक है, तो बीच वाला जो एरिया होता है उसको आई बोलते हैं, और इसको और इसको बोलते हैं आई वॉल। क्या बोलते हैं? आई वॉल। ठीक है, देखिए यहाँ से हवा ऊपर उठ रहा है, ये जो साइक्लोन है ये लो प्रेशर है, ठीक है, तो यहाँ से हवा ऊपर उठ रहा है, ऊपर उठ रहा है। अब ये हवा जब ऊपर उठता है तो इधर से भी हवा ऊपर उठ रहा है, आई वॉल से याद रखिएगा, आई वॉल से हवा ऊपर उठता है। ऊपर उठने के बाद हवा ठंडा होगा, ठंडा होगा, भारी होगा, बादल का निर्माण करेगा। और जब हवा भा-, भारी हो जाता है तो भारी होने के बाद यहाँ से नीचे गिरता है, ठीक है, तो आई के पास जमता है, आई के पास सबसाइड करता है, गिरता है नीचे। तो इसको हम लोग बोलते हैं सबसाइडिंग एयर, सबसाइडिंग या डिसेंडिंग, वो डिसेंड कर रहा है एयर, ठीक है। और जो हवा आई वॉल से ऊपर उठ रहा है, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं एसेंडिंग एयर। क्या बोलते हैं? एसेंडिंग मतलब ऊपर उठने वाला एयर, ठीक है, समझ में आया। तो जब हवा ऊपर उठता है, यहाँ से भी ऊपर उठ के इधर जा रहा है, तो मैंने बताया बादल का निर्माण करता है। और मैंने बताया था एक लेवल नहीं होता है, कभी आई, आई वॉल का हाइट इतना होगा, फिर वो बढ़ते जाएगा, फिर वो बढ़ते जाएगा, तो अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग बादल का निर्माण होता है। और इसी बादल को हम लोग बोलते हैं क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड। क्या बोलते हैं? क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड, ठीक है। और यहाँ और इस क्षेत्र को हम लोग रेन, रेन बैंड बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर बारिश होता है, रेन बैंड। तो अलग-अलग आपको रेनफॉल का बैंड दिखेगा, ठीक है। तो हवा क्या हो रहा है, इधर से बाहर जा रहा है, इधर से क्या हो रहा है, बाहर जा रहा है, तो इसको हम लोग आउटफ्लो बोलते हैं, इस एयर को। आउटफ्लो मतलब हवा बाहर जाना या ऊपर उठना, आउटफ्लो। और यहाँ से हवा क्या हो रहा है, सबसाइड कर रहा है, तो इसको सबसाइडिंग एयर बोलते हैं, ठीक है। तो हमारा जो हमने, मैंने आपको ट्रोपोस्फेयर बताया था, तो हवा ऊपर उठता है, उठता है, उठता है, कहाँ तक उठेगा मैक्सिमम, तो याद रखिएगा ट्रोपोपॉज तक उठता है। ट्रोपोस्फेयर के इसे हमारा पत-, मैंने आपको बताया था ना कि हमारा अगर एटमॉस्फेयर है तो शुरू का होता है ट्रोपोस्फेयर, फिर स्ट्रेटोस्फेयर, मीसोस्फेयर, थर्मोस्फेयर। ये ट्रोपोस्फेयर में सबसे जो टॉप पोजीशन है उसको हम लोग ट्रोपोपॉज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रोपोपॉज। ये स्ट्रेटोस्फेयर है तो इसको क्या बोलेंगे? स्ट्रेटोपॉज। स्ट्रेटोस्फेयर का सबसे टॉप का लेवल स्ट्रेटोपॉज। इसको ये मीसोस्फेयर है तो मीसोस्फेयर का सबसे ऊपर का लाइन बोलेंगे मीसोपॉज, ठीक है। तो इस तरह से होता है। तो ये जो हवा ऊपर उठ रहा है साइक्लोन के द्वारा, वो कहाँ तक जाएगा? मैक्सिमम ट्रोपोपॉज तक जाएगा। तो आई समझ गए क्या हुआ? तो आई जो होता है वहाँ पे आपको हलचल नहीं दिखेगा।
जो आई होता है वो एकदम शांत जगह है, ठीक है, वहाँ पे हवा सबसाइड करता है। लेकिन सबसे ख़तरनाक जो जगह होता है वो है आई वॉल, क्योंकि यहाँ से हवा ऊपर उठ रहा है, समझ गए। तो आप देखे होंगे घर तरफ भी, जो हम लोग के घर तरफ भी थोड़ा थोड़ा चक्रवात नहीं होता है, जैसे हवा में गर्मी के समय, ये आप देखे होंगे कि फील्ड वील्ड में ऐसे ऐसे पत्ता वत्ता घूमते रहता है, घूमते रहता है। आप देखेंगे उसका जो बीच वाला एरिया होता है वो शांत होता है, उसके जो अगल बगल एरिया होता है यहाँ से जो है ऊपर उठता है, ये घूमते रहता है ऐसे ऐसे करके, ठीक है। मैंने बता दिया, बता दिया ऊपर कि जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है वो एंटी क्लॉकवाइज रहता है, कहाँ पे, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो ये आपको याद रखना है। फिर आई वॉल क्या होता है, आई क्या होता है, ये मैंने आपको बता दिया। फिर ठीक है, फिर इसमें अलग अलग क्लाउड बनता है, निम्बस क्लाउड, सीरस क्लाउड, इस तरह का क्लाउड अलग अलग हाइट का पे बनता है, ठीक है। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको याद रखना कि आई जो होता है वो शांत जगह होता है और आई वॉल क्या होता है, बहुत मतलब हलचल वाला एरिया होता है, ठीक है, क्लियर। अब चूँकि देखिए अब साइक्लोन क्या है, मूव कर रहा है, तो ये जो हमारा लोकेशन है ना ये चेंज होते रहता है। कभी क्या होगा, यही वाला चीज़ यहाँ आ जाएगा, ठीक है, यहाँ आपका आई बन जाएगा, फिर उसके अगल बगल आई वॉल बन जाएगा, फिर ऐसे शिफ्ट होगा, फिर यहाँ पे आई बन जाएगा, अगल बगल आई वॉल बन जाएगा, तो ऐसे शिफ्ट होते रहता है और हमारा साइक्लोन मूव करते रहता है, ठीक है, समझ गए। तो देखिए जो हमारा ट्रॉपिकल साइक्लोन है ये ओशियन में हो रहा है, ठीक है, इसीलिए जो ट्रॉपिक हमारा जो इंडिया का कोस्ट है ये कोस्टल एरिया है, ठीक है, ये कोस्टल एरिया है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे साइक्लोन बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है। क्या आता है, यहाँ पे साइक्लोन बहुत ज़्यादा आता है, क्लियर। अब देखिए अब बे ऑफ बंगाल में जो होता है, ठीक है, वहाँ पे साइक्लोन ज़्यादा आता है, अरेबियन सी में कम आता है। ये भी एक क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि बे ऑफ बंगाल में जो पानी है वो फ्रेश वाटर है, यहाँ बहुत सारी नदियाँ मिल रही है, लेकिन अरेबियन सी में जो पानी है वो सलाइन वाटर है, ठीक है, कैसा है, सलाइन वाटर। तो इसलिए फ्रेश वाटर को गर्म करना जल्दी आसान है। सलाइन वाटर में सॉल्ट होता है, नमक होता है, तो वो एक तरह का इम्प्योरिटी है, गंदगी है, जो इस, जिसके कारण पानी जल्दी से गर्म नहीं होता। इसलिए बे ऑफ बंगाल का पानी जो है फ्रेश वाटर है, ताज़ा पानी है, इसलिए जल्दी यहाँ पे क्या होता है, साइक्लोन बहुत ज़्यादा आता है। इसलिए आप देखेंगे उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, ये सब ज़्यादा डैमेज वाला एरिया है, यहाँ आएगा लेकिन कम आएगा, क्लियर। दूसरा बात, हमारा जो हमने पढ़ा था नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स पढ़े थे ना, ये अगर मेरा इक्वेटर है, ये आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, तो ट्रेड विंड्स का डायरेक्शन इस तरह होता है। तो यहाँ भी देखिए, यहाँ भी अगर हमारा ट्रेड विंड है, यहाँ पे आपको तेईस डिग्री ऊपर जाता है, इंडिया में काटता है तेईस डिग्री, ये इक्वेटर है, तो यहाँ से जो ट्रेड विंड जाएगा वो इस तरह जाएगा, तो इधर से उतना ट्रेड विंड्स नहीं जाता है, जाता है इधर से ईस्ट टू वेस्ट, ठीक है। इसके कारण ये कोस्ट पे ज़्यादा साइक्लोन आता है, समझ गए, इसलिए साइक्लोन यहाँ पे ज़्यादा आता है, बे ऑफ बंगाल वाले में, अरेबियन में कम आता है, ठीक है।
अब देखिए जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है वो जैसे जितना दूर जाएंगे आप ज़मीन से, ये कोस्ट से, तट से, उतना वो कमज़ोर होगा, क्योंकि इसके लिए हमेशा पानी चाहिए, लो प्रेशर चाहिए, बादल बनना चाहिए, तभी वो स्ट्रांग रहता है। इसीलिए जितना ज़मीन से आप दूर जाएंगे उतना साइक्लोन कमज़ोर होता है। इसीलिए हमारा जो तटीय क्षेत्र है, कोस्टल एरिया है, यहाँ पे साइक्लोन से ज़्यादा डैमेज होता है। और जैसे जैसे आप दूर जाएंगे, जैसे झारखंड में, बिहार में, उतना साइक्लोन से प्रभाव नहीं पड़ता है, ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा कोस्टल एरिया। क्यों पड़ रहा है? क्योंकि ट्रॉपिकल साइक्लोन जो होता है वो समुद्र में आता है और जैसे जैसे आप समुद्र से दूर जाते जाएंगे, पानी से दूर जाते जाएंगे, वैसे वैसे साइक्लोन कमज़ोर हो जाएगा। समझ में आया? तो ये हमारा पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन था आपको ट्रॉपिकल साइक्लोन से रिलेटेड, क्यों बनता है, कैसे बनता है, कैसे ट्रैवल करता है, बे ऑफ बंगाल में ज़्यादा क्यों आता है, अरेबियन सी में कम क्यों आता है। अब अगला जो है वो है आपका आ, क्या उसको बोलते हैं, नेमिंग, कि नाम कैसे होता है। कभी इसका नाम हो जाता है जैसे कि अलग अलग साइक्लोन का नाम होता है ना, जैसे एक बार नाम था वायु, तो कभी कुछ और रख देते हैं, कभी कुछ और रख देते हैं, ठीक है। तो नेमिंग कैसे होता है? तो हमारा एक अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे एक संस्था है, इंटरनेशनल मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ठीक है, आईएमओ बोलते हैं, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया दोस्तों कि बहुत सारे ग्रुप का जो हमारा इंडियन ओशियन का देश है, ठीक है, उनके ग्रुप बनाया है, जिसमें कुछ अफ्रीका के देश हैं, कुछ एशिया के देश हैं, ठीक है। वो बारी बारी करके साइक्लोन को अपना देश नाम देते हैं। तो अगर इंडिया है तो वो हिंदी नाम देगा, पाकिस्तान है वो उर्दू नाम देगा, म्यांमार है तो अपना वो अलग से नाम देगा जो उसका देश का लैंग्वेज है। तो उसी के आधार पे साइक्लोन का नेमिंग होता है। और नाम करने का जो वो है प्रक्रिया है, वो एक देश करता है, फिर अगले साल कोई और करेगा, फिर कोई और करेगा, इस तरह से होता है, ठीक है। समझ गए? बस उतना ही इसमें जानना है और कुछ नहीं है, क्लियर। तो ये चीज़ है। तो ये हो गया हमारा साइक्लोन के बारे में। एक और चीज़ आप देख लीजिए, जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है, अगर हम उसको ऊपर से दिखे देखेंगे तो हमें दिखेगा कि यहाँ से हवा ऊपर उठ रहा है लो प्रेशर पे, फिर बीच वाले में यहाँ मेन साइक्लोन होता है, और जो सबसे टॉप में हवा यहाँ से क्या होता है, डाइवर्ज होता है हाई प्रेशर के कारण। तो इसका अगर हम ऊपर से नीचे देखेंगे तो यहाँ से हवा ऊपर उठ रहा है, यहाँ पे साइक्लोन बहुत स्ट्रांग हो रहा है, और यहाँ से ठंडा होके हवा नीचे जा रहा है हाई प्रेशर क्रिएट करके, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ से इनफ्लो हो रहा है, हवा अंदर जा रहा है इधर, और यहाँ से हवा आउटफ्लो हो रहा है, मतलब बाहर जा रहा है, और यहाँ हवा ऊपर उठ रहा है, ठीक है। तो समझ गए। तो ये जो जोन है उसको बोल देंगे इनफ्लो, क्योंकि यहाँ पे हवा इन कर रहा है बाहर से लो प्रेशर में और ऊपर उठ रहा है, यहाँ पे ऊपर उठ रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं मेन साइक्लोन, मेन साइक्लोन हवा या स्टॉर्म। और यहाँ से हवा बाहर जा रहा है क्योंकि हवा ठंडा होके हाई प्रेशर बनाता है तो हवा यहाँ से बाहर जाएगा, तो इसको हम लोग बोलते हैं आउटफ्लो, ठीक है। अब यहीं पे देखिए ये, ये हमारा साइक्लोन हो गया, ये क्या हो गया साइक्लोन। बीच में अगर प्रेशर क्रिएटेड है, लो प्रेशर, तो साइक्लोन, और जहाँ पे हाई प्रेशर रहता है वो एंटी साइक्लोन। तो नीचे साइक्लोन बन रहा है और यहाँ पे हाई प्रेशर है तो यहाँ पे एंटी साइक्लोन बन रहा है। समझ गए ना क्या मैं बताना चाह रहा हूँ। तो मैंने क्या बताया था, जब बीच में कोई चीज़ लो प्रेशर होगा तो यहाँ हवा अंदर जाती है, इसको हम लोग साइक्लोन बोलते हैं। और कहीं पे बीच में हाई प्रेशर है तो यहाँ से हवा बाहर जाती है। तो देखिए यहाँ पे हाई प्रेशर है, हवा बाहर जा रही है तो ये हमारा एंटी साइक्लोन हुआ, यहाँ हवा अंदर जा रही है तो ये हमारा साइक्लोन हुआ। क्लियर है? तो ये हमारा साइक्लोन का टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब हम लोग पढ़ेंगे टेम्परेट साइक्लोन के बारे में, लेकिन टेम्परेट साइक्लोन पढ़ने से पहले हमें फ्रंट के बारे में पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि कोल्ड फ्रंट और वार्म फ्रंट के मिलने से टेम्परेट साइक्लोन बनता है। तो सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा भैया फ्रंट क्या होता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों फ्रंट क्या होता है, तो फ्रंट समझ लीजिए। अगर कोई आपसे पूछेगा कि what do mean by front, front क्या है, तो आप बोलिएगा कि फ्रंट जो होता है वो थ्री डायमेंशनल, ठीक है, थ्री डायमेंशनल बाउंड्री होता है, ठीक है। मतलब एक ऐसा बाउंड्री होता है, ठीक है, जो थ्री डायमेंशनल होता है, मतलब उसका लेंथ होगा, ब्रेड्थ होगा, हाइट होगा। और कहाँ पे होता है, तो एक थ्री डायमेंशनल बाउंड्री होता है जो दो, टू मतलब दो डिफरेंट, ठीक है, एयर मास के बीच में बनता है। तो जो जब दो डिफरेंट एयर मास, मतलब एक बहुत ठंडा एक बहुत गर्म एयर मास, एयर मास के बारे में आगे पढ़ाएंगे, जब आपस में मिलता है तो उस क्षेत्र को जहाँ पे वो मिल रहा है तो एक बाउंड्री का निर्माण होता है, उसको हम लोग फ्रंट बोलते हैं। जैसे एक एयर मास समझ लीजिए कि एक ऐसा हवा एयर जिसका जो बहुत बड़े एरिया में है, ठीक है, तो बहुत बड़े एरिया में होने के कारण मान लीजिए पृथ्वी पे इस पार्ट में हवा बहुत देर तक है, ठीक है, मूव नहीं कर रहा है, तो क्या करेगा, ये जो हवा है वो नीचे जो ज़मीन है उसके उसके कारण अगर वो ज़मीन अगर ठंडा है तो हवा भी ठंडा हो जाएगा, टेम्परेचर भी उसका उसी जैसा हो जाएगा आसपास के जैसा, बहुत लंबे समय तक जब हवा मूव नहीं करेगा। तो एयर मास मतलब जब बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ एयर किसी भी एक एरिया में लंबे समय तक रहता है, मूवमेंट बहुत कम होता है या ना के बराबर होता है, तो वो जो एयर रहता है उसी GEOGRAPHY का या उस, उस एरिया के फीचर को, टेम्परेचर को, ह्यूमिडिटी को, प्रेशर को धारण कर लेता है उसी एयर को हम लोग एयर मास बोलते हैं, ठीक है। तो जब दो, आगे हम एयर मास के बारे में और डिटेल में आपको पढ़ाएंगे, तो जब दो डिफरेंट एयर मास, मतलब एक बहुत ठंडा एयर मास है और एक उसके रिस्पेक्ट में जो एक गर्म एयर मास है, तो जब दोनों आपस में मिलता है तो बीच का जो क्षेत्र बनता है, मान लीजिए कोल्ड एयर मास है, अब जो कोल्ड होगा वो ठंडा होगा, तो ये क्या होगा, नीचे रहेगा, मतलब दो हवा मिल रहा है, एक गर्म हवा एक ठंडा हवा, इधर से हॉट एयर मास या वार्म एयर मास मिल रहा है, तो वार्म एयर मास क्या रहेगा, हल्का रहेगा, तो ये ऊपर रहेगा, कोल्ड एयर मास नीचे रहेगा। तो जब ये मिलेगा, एक इधर जाएगा एक नीचे आएगा, तो उसके कारण बीच वाला जो एरिया होगा उसी को हम लोग क्या बोल देंगे, फ्रंट। तो फ्रंट एक थ्री डायमेंशनल बाउंड्री होता है जो दो डिफरेंट एयर मास के बीच में बनता है, ठीक है। तो फ्रंट जनरली बनता है दोस्तों, ये कहाँ पे बनता है, तो कोई पूछेगा तो बोलेगा, बोलिएगा मिड लैटिट्यूड एरिया में। कहाँ पे, मिड लैटिट्यूड या फिर टेम्परेट एरिया में, मतलब 30 डिग्री से 65 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ। मतलब अगर हमारा ये अर्थ है तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है 23 डिग्री, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, कर्क रेखा <clears throat> कर्क रेखा है, ये मकर रेखा 23 डिग्री पे, तो उसके ऊपर जाएंगे तो 30 डिग्री और फिर 65 डिग्री। तो ये वाला जो एरिया है नॉर्थ में और ये वाला जो एरिया है साउथ में, यहीं पे आपको क्या मिलेगा दोस्तों, फ्रंट, ठीक है, ठीक है। तो फ्रंट कहाँ बनता है, तो मिड लैटिट्यूड या टेम्परेट एरिया में 30 और 65 डिग्री नॉर्थ और साउथ वाले एरिया में, ठीक है। तो जो फ्रंट होता है वो तब बनता है जब दो डिफरेंट एयर मास मिलता है। याद रखिए दो डिफरेंट एयर मास रहेगा तब। तो एयर मास डिफरेंट होता है किस रिस्पेक्ट में, हो सकता है कि उसका टेम्परेचर, एक एयर मास का टेम्परेचर कुछ हो, दूसरे का एक बहुत गर्म हो एक बहुत ठंडा हो, एक में बहुत ज़्यादा ह्यूमिड हो, एक में ह्यूमिडिटी कम हो, नम, एक में आर्द्रता बहुत ज़्यादा हो, एक में आर्द्रता बहुत कम हो, एक की डेंसिटी बहुत ज़्यादा हो, एक की डेंसिटी बहुत कम हो। तो जब डिफ-, दो डिफरेंट एयर मास मिलता है तो बीच वाला जो क्षेत्र होता है, जो बनता है, बाउंड्री बनता है, उसको हम लोग एयर मास बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं, मतलब फ्रंट बोलते हैं, ठीक है, उस बाउंड्री को, ठीक है। और वो कहाँ बनता है, मिड लैटिट्यूड या टेम्परेट एरिया में 30 से 65 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ में। हम फ्रंट के बारे में क्यों पढ़ रहे हैं, फ्रंट के बारे में हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि फ्रंट जो जब दो डिफरेंट एयर मास मिलता है जहाँ पे, उसको फ्रंट बोलते हैं, और वहीं पे हम लोग को टेम्परेट साइक्लोन होता है, ठीक है, समझ रहे हो। तो देखिए जो फ्रंट आप समझ गए क्या होता है, वो बाउंड्री होता है जहाँ दो डिफरेंट एयर मास मिलते हैं, तब वो बाउंड्री जो बनता है उसको हम लोग फ्रंट बोलते हैं, क्लियर। तो फ्रंट जो बन रहा है उस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं फ्रंटोजेनेसिस, मतलब फ्रंट का निर्माण कब में बनता है, जब दो डिफरेंट एयर मास मिलते हैं, डिफरेंट एयर मास मिलता है तब जो एरिया बनता है वो फ्रंट कहते हैं, और उस प्रक्रिया को फ्रंटोजेनेसिस बोलते हैं, ठीक है।
अब एक एयर मास मूव कर रहा है, दूसरा एयर मास भी मूव कर रहा है, टकरा रहा है, एक आगे जाएगा, एक पीछे जाएगा, एक ऊपर जाएगा, एक नीचे जाएगा, तो हमेशा तो टकराते नहीं रहेगा, फिर क्या होगा, दोनों एयर मास अलग अलग हो जाएगा। तो जब फ्रंट ख़त्म हो जाता है उसको हम लोग फ्रंटोलाइसिस बोलते हैं। लाइसिस का मतलब ही होता है अलग होना, जैसे इलेक्ट्रोलाइसिस, इलेक्ट्रोलाइसिस में वाटर अलग होता है एच टू और ओ टू में, उसी तरह से फ्रंटोलाइसिस में फ्रंट मतलब फ्रंट का ख़त्म होना, ठीक है। अब देखिए जो फ्रंट बनता है तो दोनों में बनता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में बनता है, साउदर्न में बनता है। तो फ्रंट जो नॉर्थ हेमिस्फीयर में बनता है, ठीक है, उसका जो डायरेक्शन होता है वो होता है एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी के सुई के विपरीत दिशा में होता है, ठीक है। और जो कहाँ पे, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, वो ठीक है, उत्तरी गोलार्ध में। और दक्षिणी गोलार्ध में जो फ्रंट बनता है उसका डायरेक्शन होता है क्लॉकवाइज। और क्यों डायरेक्शन होता है मैंने पहले ही बताया था, कुछ भी डायरेक्शन अगर होगा तो कोरियोलिस फोर्स के कारण, ठीक है। समझ गए आप फ्रंट क्या होता है, फ्रंट बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, फ्रंट कैसे बनता है, कहाँ पे बनता है, क्लियर है यहाँ पे। अब देखिए जो फ्रंट बन रहा है वो अलग-अलग टाइप का होता है, ठीक है। एक होता है कोल्ड फ्रंट, ठीक है, तो याद रखिएगा, मान लीजिए ये हमारा कोल्ड एयर मास है, ठीक है, तो कोल्ड एयर मास अगर किसी को ठेल रहा है, कोल्ड एयर मास है, तो जो फ्रंट बनेगा उसको हम लोग बोलते हैं कोल्ड फ्रंट। और कोल्ड फ्रंट को हम लोग दिखाते हैं इस तरह से, ठीक है, इस तरह से हम लोग कोल्ड फ्रंट को दिखाते हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये हमारा कोल्ड एयर मास है, ठीक है, ये हमारा वार्म एयर मास है। अब क्या हो रहा है, कोल्ड एयर मास मान लो इसको ढकेल रहा है, ठीक है, तो क्या होगा, कोल्ड फ्रंट का निर्माण हो जाएगा। ऐसे करके यहाँ पे कोल्ड फ्रंट बन जाएगा। इधर कोल्ड एयर मास है, इधर वार्म एयर मास है, तो कोल्ड एयर मास इसको ठेल रहा है वार्म को, तो हम लोग जो ठेलेगा वही उसी के नाम पे फ्रंट का नाम होगा। कोल्ड अगर ठेल रहा है वार्म को तो कोल्ड फ्रंट बोलेंगे, अगर वार्म ठेलेगा कोल्ड को तो वार्म फ्रंट बोलेंगे, ठीक है। तो कोल्ड फ्रंट को हम लोग इस तरह से दिखाते हैं। उसी तरह से वार्म एयर मास जब कोल्ड को ठेलेगा तो बनेगा वार्म फ्रंट। क्या बनेगा, वार्म फ्रंट, ठीक है। तो वार्म फ्रंट को हम लोग इस तरह से दिखाते हैं, ऐसे गोला गोल होता है। और कोल्ड एयर मास कैसे होता है, ट्रायंगल ट्रायंगल दिखाते हैं, मतलब कोल्ड फ्रंट, ठीक है, समझ गए, क्लियर है, बहुत सिंपल है, कोई कुछ नहीं। अब देखिए कोल्ड फ्रंट और वार्म फ्रंट जहाँ पे मिलता है तो वहाँ पे स्टेशनरी फ्रंट का निर्माण होता है, समझ में आ रहा है। कोल्ड फ्रंट और वार्म फ्रंट जहाँ पे मिलेगा तो उस वहाँ पे निर्माण होता है स्टेशनरी फ्रंट का। स्टेशनरी का मतलब ही होता है जहाँ पे कोई मूवमेंट नहीं होगा। तो इस तरह से हम लोग को स्टेशनरी फ्रंट को दिखाते हैं, ठीक है। ये हमारा स्टेशनरी फ्रंट है, ठीक है। कब बनता है, जब cold front, cold air mass, warm air mass मतलब में कोई मूवमेंट नहीं होता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक हवा कोल्ड एयर मास है, कोल्ड एयर मास किधर से आएगा, मान लीजिए मेरा ये अर्थ है तो पोल से आएगा कोल्ड एयर मास। उसके रिस्पेक्ट में अगर हम देखें कि ये जो हमारा सब पोलर एरिया है, ये पोल ठंडा होता है और जैसे जैसे आप इक्वेटर की तरफ जाएंगे ठंडा कम होते जाएगा। तो अगर हम बोले कि ये अगर ज़्यादा ठंडा है तो उसके नीचे वाला जो ये एरिया होगा वो कम ठंडा होगा, होगा ना। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि ये वाला जो एरिया है, ये वाला, ये वाला जो एरिया है, इस एरिया के रिस्पेक्ट में गर्म होगा। ये अगर ज़्यादा ठंडा है, ये कम ठंडा है, तो हम बोल सकते हैं ना कि ये वाला जो एरिया है वो इस एरिया के रिस्पेक्ट में गर्म होगा, ठीक है। मतलब यहाँ से जो हम, यहाँ जो एयर मास बनेगा वो वार्म एयर मास बनेगा एज कंपेयर टू जो पोलर वाला एरिया है। तो पोलर में क्या बनेगा, cold air mass, cold air mass बनेगा, ठीक है, और ये वार्म एयर मास। तो जब कोल्ड एयर मास नीचे आएगा क्योंकि भारी होता है, और वार्म एयर मास क्या चाहेगा, ऊपर जाना। तो ऐसा सिचुएशन आएगा कि कोल्ड एयर मास इधर जा रहा है और वार्म एयर मास इधर जा रहा है, अभी दोनों में कोई टकराव नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे जो फ्रंट बनेगा, यहाँ पे कोल्ड एयर मास सीधा निकल गया और वार्म एयर मास सीधा निकल गया, दोनों में कोई टकरावट मतलब कोई कोलिजन नहीं हो रहा है, टकराव नहीं हो रहा है। तो इस फ्रंट को हम लोग बोलते हैं स्टेशनरी फ्रंट। तो स्टेशनरी फ्रंट वहाँ बनता है जहाँ पे कोल्ड एयर मास और वार्म एयर मास सीधा निकल जाता है, कोई टकराव नहीं होता है, ठीक है। ठीक है, तो अब समझ गए वार्म फ्रंट क्या हुआ, कोल्ड फ्रंट क्या हुआ, स्टेशनरी फ्रंट क्या हुआ, ठीक है। अभी एक एक करके सब फ्रंट को देखेंगे, बस अभी हम आपको बता देते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या होता है, जब फ्रंट एक दूसरे से पूरी तरह से मिल जाता है, कोल्ड फ्रंट वार्म फ्रंट, तो उस फ्रंट को हम लोग बोलते हैं ओक्लूडेड फ्रंट। क्या बोलते हैं, ओक्लूडेड फ्रंट, ठीक है। जब कोल्ड फ्रंट और वार्म फ्रंट, ये हमारा वार्म फ्रंट है, ठीक है, और ये हमारा कोल्ड फ्रंट है, जब दोनों मिल जाता है आपस में तो तब ओक्लूडेड फ्रंट बोलते हैं, और उसके बाद फ्रंट ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो जो भी हमारा टेम्परेट साइक्लोन बनता है वो तभी बनता है जब फ्रंट आपस में मिलता है। मिलने के बाद जब फ्रंट एक दूसरे को ख़त्म करने के लास्ट कगार पे रहता है तो उस हम लोग फ्रंट को ओक्लूडेड फ्रंट बोलते हैं, ठीक है। अब एक एक करके हम लोग वार्म फ्रंट के बारे में, कोल्ड फ्रंट के बारे में डिटेल में थोड़ा देख लेते हैं। तो पहला हम लोग देखेंगे कोल्ड फ्रंट के बारे में, ठीक है, कोल्ड फ्रंट। तो देखिए मैंने बताया कि जब cold air mass warm air mass को दबाता है तो बनता है कोल्ड फ्रंट, ठीक है। तो मान लीजिए ये कोल्ड एयर मास इधर मूव कर रहा है, ठीक है, और इधर से वार्म एयर मास है ये, ठीक है। तो कोल्ड एयर मास को हम जो है दिखाते हैं वार्म एयर मास को हम लोग रेड से दिखाते हैं, ठीक है। ये हमारा वार्म एयर मास और कोल्ड को हम लोग दिखाते हैं, मान लो हम लोग, मैं ग्रीन से दिखा दे रहा हूँ मान लो, ठीक है, ग्रीन से, आजा भाई ग्रीन, ठीक है। तो ये मान लो, अरे क्या हो गया ये, चलो ये हमारा मान लो, हम्म, ठीक है, ये हमारा मान लो कोल्ड एयर मास है, ठीक है। अब दोनों टकरा रहा है, टकरा क्या रहा है कि जो हमारा कोल्ड वाला है वो इसको पुश कर रहा है। तो कोल्ड जब पुश करेगा तो कौन सा फ्रंट बनेगा, कोल्ड फ्रंट बनेगा, ये क्या बनेगा, कोल्ड फ्रंट। ये हमारा कोल्ड एयर मास, ठीक है, कोल्ड एयर मास, यह है वार्म एयर मास। तो जब पुश कर रहा है तो क्या होगा, कोल्ड एयर मास भारी है, भारी है ना, कोल्ड चीज़ भारी होता है, हवा एयर मतलब कोल्ड हवा, कोल्ड हवा में वाटर है, ठंडा है, वो ठंडा होने में भारी है, तो कोल्ड एयर मास क्या होगा दोस्तों, नीचे रह जाएगा, ये हमारा नीचे है, ठीक है। और जो वार्म एयर मास है वो क्या चाहेगा, ऊपर उठ जाएगा, ऊपर हल्का है ना, तो ये ऊपर उठ गया, ठीक है। तब क्या होगा, अब जब <clears throat> तो ये जो हवा है वार्म वाला, अब इसमें मॉइस्चर है, है कि नहीं, कोल्ड में मॉइस्चर है, तो अब क्या करेगा, गर्म हवा जो ठंडा हवा का मॉइस्चर है ले लेगा, ले लेगा, और लेने के बाद धीरे धीरे बादल का निर्माण होगा। क्या होगा, धीरे धीरे बादल का निर्माण होगा, ठीक है। तब तो कोल्ड एयर मास में क्या होता है, जब कोल्ड फ्रंट बनता है तो वेदर जो होता है कैसा होता है वो देख लीजिए, तो वही मैं बता रहा हूँ। तो इसमें बहुत ज़्यादा आपको हेवी रेनफॉल होगा। क्या होगा, हेवी रेनफॉल। क्यों? क्योंकि जो वार्म एयर मास हमारा उठ रहा है कोल्ड एयर मास के ऊपर, उसके कारण वो मॉइस्चर ले लेता है और बहुत डार्क क्लाउड बनाता है, जिसके कारण बहुत सारा बारिश होता है। तो आपको डार्क क्लाउड दिखेगा, गहरे कलर का बादल बनेगा कोल्ड फ्रंट में, ठीक है। और डार्क क्लाउड को हम लोग पता है क्या बोलते हैं, nimbus cloud. Nimbus, nimbus cloud मतलब डार्क क्लाउड होता है, और बहुत सारे इसमें पानी रहेगा तो उसको हम लोग बोल देंगे क्यूमुलो निम्बस, क्यूमुलो निम्बस क्लाउड। तो अलग-अलग टाइप का क्लाउड बनता है, साथ ही साथ और भी हल्का हल्का भी क्लाउड बनता है शुरू में, लेकिन जैसे जैसे फ्रंट बनते जाता है बनते जाता है कोल्ड फ्रंट, वैसे वैसे क्लाउड जो होता है डार्क होते जाता है। तो शुरू में जब टकराएगा हल्का हल्का तब वो बनेगा लाइट कलर का क्लाउड, लेकिन जब पूरा अच्छे से टकरा जाएगा cold air mass warm air mass से, और कोल्ड फ्रंट जब अच्छे से डेवलप हो जाएगा तब डार्क क्लाउड ये सारा बनता है। तो शुरू में बनता है लाइट क्लाउड, उसमें उतना बारिश नहीं रहेगा, लेकिन बाद में डार्क क्लाउड बनेगा। तो लाइट क्लाउड बनता है जिसको बोलते हैं हम लोग सीरस क्लाउड, सीरस क्लाउड, ठीक है। उसके बाद डेंसर क्लाउड बनता है। तो इस तरह का होता है। और जहाँ भी कोल्ड एयर मास आएगा तो वो क्या करेगा, कोल्ड चीज़ ठंडा होता है तो वहाँ का वेदर को ठंडा कर देगा। क्लियर। तो ये हो गया कोल्ड फ्रंट। समझ में आया? तो कोल्ड फ्रंट कब बनता है, जब cold air mass warm air mass को पुश करता है, ठीक है, तो उसके कारण वार्म एयर मास ऊपर जाता है। तो जब शुरू में टकराएगा तो लाइट क्लाउड बनेगा हल्के रंग का, सीरस क्लाउड जिसको बोलते हैं। उसके बाद धीरे धीरे डार्क क्लाउड बनता है जिसको क्यूमुलस और क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनते हैं। और वेदर बहुत जो होता है ख़तरनाक होता है और बहुत भयंकर बारिश होता है, और वहाँ का टेम्परेचर जो होता है थोड़ा कम हो जाता है क्योंकि कोल्ड एयर मास वार्म की तरफ मूव किया है। दूसरा होता है वार्म फ्रंट। इसमें क्या होगा, जो वार्म है, ठीक है, ये मान लो वार्म एयर मास है, ठीक है, ये पुश करता है किसको, कोल्ड को, ठीक है। तो ये हमारा कोल्ड है तो इसको पुश करेगा वार्म, वार्म वाला, ठीक है। तो अब क्या बनेगा, वार्म फ्रंट बनता है, ठीक है। तो मान लो तो कोल्ड वाला नीचे रहेगा और वार्म उसके ऊपर आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है, वार्म उसके ऊपर आएगा इस तरह से। ये वार्म ऊपर जा रहा है और यहाँ पे एक फ्रंट का निर्माण हुआ जिसको हम लोग बोलते हैं वार्म फ्रंट, ठीक है। और यहाँ पे जो निर्माण हो रहा था वो क्या था, कोल्ड फ्रंट। तो यहाँ पे आपको एकदम एब्रप्टली स्लोप दिखेगा, ढलाव एकदम बढ़ जाएगा, मतलब इस टाइप से होगा। ये हमारा कोल्ड है, ठीक है, और ये वार्म है एयर मास, तो स्लोप आपको ऐसा दिखेगा, फ्रंट एकदम सीधा, ठीक है। लेकिन वहीं जब वार्म फ्रंट बनता है तो स्लोप एकदम मॉडरेट दिखेगा, मॉडरेट, ठीक है, जिसके कारण क्या होगा, ढलाव जो होगा धीरे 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 करके बढ़ेगा वार्म फ्रंट में, ठीक है। तो यहाँ पे इसीलिए बारिश जो होता है, वार्म फ्रंट जब बनेगा तो मॉडरेट बारिश होगा और कम बारिश होगा, ज़्यादा बारिश नहीं होगा। लेकिन बारिश जो होगा वो लार्ज एरिया में होगा, बड़े एरिया में, लेकिन बारिश क्या होगा, कम होगा, ठीक है। और जहाँ भी वार्म एयर मास जाएगा, ठीक है, तो वहाँ का वेदर, वहाँ का टेम्परेचर क्या करेगा, बढ़ा देगा, है ना। प्रेशर क्या करेगा, ये सब प्रेशर टेम्परेचर में चेंज होगा, बढ़ाएगा, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया? आ गया होगा। तो क्या हम बोल रहे हैं कि जब भी कोल्ड फ्रंट बनता है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होगा, हवा का डायरेक्शन एकदम भयंकर चेंज करेगा, अलग अलग तरह का क्लाउड बनेगा, ठीक है, गाढ़ा बनेगा, हल्का बनेगा। लेकिन जब हमारा वार्म फ्रंट बनता है तो वहाँ पे वेदर उतना चेंज नहीं करता है, टेम्परेचर थोड़ा मोड़ा चेंज करेगा, बारिश भी होगा, हल्का हल्का होगा, उतना नहीं होगा, और प्लस लंबे और मतलब क्या बोले उसको, बड़े एरिया में होगा बारिश और घंटों तक होते रहेगा वार्म फ्रंट में। तो ये था वार्म फ्रंट और कोल्ड फ्रंट, क्लियर। और फिर एक्लूडेड फ्रंट होता है। एक्लूडेड मतलब क्या होता है, जब दो फ्रंट पूरा तरह से मिल जाएगा तो ओक्लूडेड फ्रंट आप समझ गए। ओक्लूडेड फ्रंट क्या होता है, जब एक एयर मास दूसरे को क्या करता है, ओवरटेक कर लेता है। जैसे आपको पता है कोल्ड एयर मास मूव इसको फोर्स कर रहा है वार्म को, तो वार्म भी तो कोल्ड को कर रहा होगा, तो इसके कारण क्या होगा, वार्म एक्चुअली हल्का है, तो एक तरफ कोल्ड जब पुश कर रहा है वार्म को, तो यहाँ पे कोल्ड एयर मास बन रहा है, सॉरी कोल्ड फ्रंट बन रहा है। जब वार्म पुश करेगा किसको, आपका कोल्ड को, तो यहाँ पे आपका वार्म फ्रंट बनेगा। तो अब दोनों एक दूसरे को पुश कर रहा है, पुश कर रहा है, तो कुछ देर बाद क्या होगा, चूँकि वार्म एयर मास हल्का है तो ये ऊपर उड़ जाएगा, ठीक है, फ्रंट बना रहेगा। यहाँ पे मान लीजिए कोल्ड फ्रंट बना है, इधर मान लीजिए वार्म फ्रंट बना है, तो कुछ समय बाद क्या होगा, एक एयर मास ऊपर चला जाएगा, दूसरा एयर मास नीचे ही रहेगा, ठीक है, और कंडीशन हो जाएगा उल्टा। पहले कोल्ड एयर मास अलग अलग था, ठीक है, दोनों से टकराया तो कोल्ड पुश किया तो कोल्ड फ्रंट, वार्म पुश किया वार्म फ्रंट, दोनों टकराते रहेगा, एक दूसरे से टकराते रहेगा। उसके बाद क्या होगा, कोल्ड एयर मास नीचे ही रह जाएगा और वार्म एयर मास ऊपर उड़ जाएगा, ठीक है, और फिर दोनों अलग अलग अपना चलने लगेगा। तो उसी को हम लोग ओक्लूडेड फ्रंट बोलते हैं, जब एक एयर मास दूसरे को ओवरटेक कर लेता है, ठीक है, समझ गए। तो ये चीज़ है। तो अब देखेंगे हम लोग, अब हम लोग फ्रंट के बारे में आप समझ गए ना कि कैसे फ्रंट हुआ, ठीक है। अब हम देखेंगे दोस्तों, तो एक बार थोड़ा सा देख लीजिए ओक्लूडेड फ्रंट कैसे रहता है। ओक्लूडेड फ्रंट क्या रहेगा, कोल्ड इस तरफ आ जाएगा और वार्म जो है ऊपर उड़ जाएगा, मतलब कोल्ड पूरा ऊपर नहीं उठेगा, कोल्ड एयर इधर कोल्ड एयर है, ठीक है, और इस तरफ भी कोल्ड एयर रहेगा, ठीक है, और जो वार्म एयर को क्या करेगा, ये ऊपर ठेल देगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको वार्म एयर दिखेगा, तो यहाँ पे भयंकर बारिश वारिश का निर्माण होता है, क्योंकि दोनों तरफ इधर भी कोल्ड एयर है, इधर भी कोल्ड एयर है, और ऊपर में पूरा आपको वार्म एयर दिखेगा। तो वार्म एयर क्या करेगा, कोल्ड का पूरा मॉइस्चर लेके बादल का निर्माण करेगा और भयंकर बारिश होता है, ठीक है। और यहीं पे आपका फिर साइक्लोन वाइक्लोन, टेम्परेट साइक्लोन ये सब जो है बनता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे टेम्परेट साइक्लोन के बारे में, ठीक है, टेम्परेट साइक्लोन, ठीक है। तो बहुत आसान चीज़ है टेम्परेट साइक्लोन, कोई लफड़ा नहीं होगा, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि ये कोल्ड फ्रंट से ही रिलेटेड है टेम्परेट साइक्लोन, मतलब फ्रंट से रिलेटेड है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हुआ, जो हमारा पोलर एयर मास था, पोलर एयर मास वो कैसा है बताइए, ठंडा, कोल्ड एयर मास है।
और जो हमारा सब पोलर एयर मास है वो भी ठंडा है, लेकिन पोलर एयर मास के रिस्पेक्ट में क्या है, वार्म है। तो दो एयर मास हो गया, तो क्या निर्माण होगा, फ्रंट का। <clears throat> ठीक है, और फिर एक हवा दूसरे को पुश करेगा। तो मान लीजिए सबसे पहले इस तरह का कंडीशन था जहाँ पे कोल्ड एयर मास इधर जा रहा था पोलर वाला, ठीक है, और जो सब पोलर वाला एयर मास है वार्म, वो इधर जा रहा है। देखिए ये हमारा इक्वेटर था, मतलब ये अर्थ था, ये इक्वेटर, ये सब ट्रॉपिकल, ये सब पोलर और ये पोलर। तो पोलर से इधर आ रहा था ना ईस्टर्ली, जो आपने मैंने आपको पहले बताया था, और इधर से क्या था वेस्टर्ली, तो यही है, वार्म का डायरेक्शन इधर है, मतलब इधर मतलब सीधा है ऐसा, और कोल्ड वाला जो पोलर से आ रहा है वो इधर था, तो देखिए इधर आ रहा है मतलब सीधा, ठीक है। तो ये कोल्ड एयर मास है, वार्म एयर मास, ठीक है। जब कुछ नहीं, दोनों पैरेलल निकल जाता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मैंने बताया था क्या बोलते हैं, स्टेशनरी फ्रंट, ठीक है, स्टेशनरी फ्रंट बोलते हैं। अब क्या होगा दोस्तों, कोल्ड एयर मास भारी है, वार्म हल्का है, तो दोनों एयर मास एक दूसरे को पुश करेगा। तो एक फ्रंट जो था सीधा, वो फ्रंट क्या होगा, थोड़ा बेंड करेगा, जहाँ पे जो कोल्ड वाला है, ठीक है, वो नीचे आने का कोशिश करेगा, और जो क्योंकि भारी है और वार्म वाला जो है वो हल्का होने के कारण इधर पुश करेगा कोल्ड वाले को, तो कोल्ड वाला वार्म को पुश करा, वार्म वाला कोल्ड को, तो यहाँ पे फ्रंट का निर्माण हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये जो मैं डायग्राम बना रहा हूँ, ये कोल्ड फ्रंट बन जाएगा, और चूँकि वार्म भी कोल्ड, कोल्ड वाले को पुश कर रहा है इधर से नीचे से, तो यहाँ पे ऊपर आपका वार्म फ्रंट बन जाएगा, ठीक है। दोनों फ्रंट बना है। अब क्या करेगा, अब वार्म वाला और ऊपर जाएगा और कोल्ड वाला भारी है तो भारी होने के कारण और तेज़ी से नीचे आएगा और वार्म वाले को पुश करेगा, ठीक है। तो जो हमारा फ्रंट है थोड़ा सा इसे मुड़ जाएगा, क्या होगा, ऐसे करके मुड़ जाएगा, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। फिर से देखिए डायग्राम, तो सब स्टेशनरी फ्रंट आप समझ गए, कोल्ड फ्रंट कैसे बना समझ गए, वार्म फ्रंट कैसे बना समझ गए। अब देखिए चूँकि कोल्ड एयर मास बहुत ज़्यादा भारी है वार्म एयर मास के तुलना में, इसीलिए ये बहुत तेज़ी से नीचे आएगा, कोल्ड वाला बहुत तेज़ी से, ठीक है। तो कोल्ड एयर मास बहुत तेज़ी से नीचे आएगा, ठीक है। तो ये हमारा कोल्ड फ्रंट बन रहा है ट्रायंगल के शेप में, ठीक है। और वार्म एयर मास जो नीचे था उसका एरिया देखिए, अब इतना ही एरिया में वार्म एयर मास बचा है, सबको ये ऊपर ठेल दिया, किसको, वार्म एयर मास को, किसने, कोल्ड एयर मास ने, क्योंकि बहुत तेज़ी से कोल्ड एयर मास नीचे आ रहा है, ठीक है। तो पूरा अब क्या हुआ, वार्म वाला ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है और कोल्ड वाला इधर से कोल्ड वाला इसको नीचे ऊपर जाने ही नहीं दे रहा है, दबा के रख रहा है। तो यहाँ पे हमारा वार्म फ्रंट बनेगा, क्यों बनेगा कि वार्म वाला पुश कर रहा है कोल्ड एयर मास को, ठीक है। और इस तरह का हमें फिगर दिखेगा जहाँ पे आपको वार्म एयर मास, ठीक है, इस तरह का फिगर दिखेगा और इधर आपका कोल्ड एयर मास ऐसे दिखेगा, समझ गए। अब क्या होगा, अब कोल्ड एयर मास इतना नीचे आने लगेगा कि ये जो आपका गैप दिख रहा है, इतना गैप वो और कम होने लगेगा, ठीक है, और कम, मतलब इस टाइप का हो जाएगा, इस टाइप का। अब यहीं पे बस इतना ही जगह वार्म एयर मास बचा हुआ है, बाकी को ऊपर ठेल दिया किसने, इधर से जो आपका कोल्ड एयर मास आ रहा है, कोल्ड एयर मास। तो जो हमारा कोल्ड फ्रंट ऐसे बना हुआ था और वहीं और ऊपर में क्या बना था, वार्म फ्रंट, ठीक है, वार्म फ्रंट बना था और बीच बीच में क्या बना था, ऐसे ऐसे कोल्ड फ्रंट। तो पहले इतना एरिया ऊपर था, दोनों का मिक्सचर कोल्ड और वार्म का, ठीक है, अब पूरा इतना एरिया बढ़ गया। तो धीरे धीरे क्या होगा कि वार्म एयर मास पूरा ऊपर उठ जाएगा, ठीक है, और इसी को हम लोग क्या बोल देंगे, ओक्लूडेड फ्रंट। क्या बोलेंगे, ओक्लूडेड फ्रंट। जहाँ पे cold air mass warm air mass एक दूसरे को पुश करता है इस तरह से कि कोल्ड एयर मास ओवरटेक करने का कोशिश करता है वार्म एयर मास को, उसके बाद ओक्लूडेड फ्रंट बन गया, ठीक है। अब देख, आपको दिख रहा होगा कि किस तरह से हवा का जो सीधा इस तरह से डायरेक्शन था, ऐसे ऐसे दो हवा जा रही थी, अब दोनों हवा थोड़ा सा टर्न की, टर्न की, एक इधर जा रहा है एक ऊपर जा रहा है। यहाँ भी देखिए और टर्न हुआ, और टर्न हुआ, यहाँ देखिए और टर्न हुआ। तो आपको दिख रहा है कि थोड़ा सा साइक्लोन के फॉर्म में बन रहा है, है ना। तो इसी फ्रंट का जो मूवमेंट हो रहा है, ठीक है, तो उसके कारण जो है साइक्लोन का निर्माण हुआ। उसी साइक्लोन को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, टेम्परेट साइक्लोन। तो याद रखिएगा टेम्परेट साइक्लोन बन रहा है किस कारण से, वो बन रहा है फ्रंट के कारण से। यहाँ पे कोई वाटर वाटर का रोल नहीं है जिस तरह ट्रॉपिकल साइक्लोन में हमारा था। आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया कि आ गया होगा कि टेम्परेट साइक्लोन क्या होता है, दिक्कत नहीं होगा ना। तो आपको दिख रहा है टेम्परेट साइक्लोन किधर से किधर जा रहा है, इधर से इधर जा रहा है। आप देखिए दिख रहा है आपको, यहाँ से देखिए, यहाँ पे ऐसे जा रहा है ना, इस तरह से इस डायरेक्शन में जा रहा है कि नहीं जा रहा है, देखिए इधर से इधर जा रहा है, यहाँ भी देखिए इधर से इधर जा रहा है। मतलब टेम्परेट साइक्लोन का डायरेक्शन अगर हम पूछें तो किधर से किधर बोलिएगा, वेस्ट टू ईस्ट। लेकिन और वहीं यहाँ मान लो हम लिखें, कंपेयर करते हैं, अगर अगर हम कंपेयर करें, ठीक है, कि एक तरफ हमारा टेम्परेट साइक्लोन है और एक तरफ ट्रॉपिकल साइक्लोन है। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन का आपने डायरेक्शन देखा किधर से किधर गया था, इधर से इधर, ईस्ट टू वेस्ट। ये किधर से जा रहा है, इधर से इधर, मतलब वेस्ट से ईस्ट, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ ओशियन में होता है, ठीक है, ज़मीन में आता है कमज़ोर पड़ जाता है। ये आपका लैंड में भी हो सकता है, ओशियन में भी, इसको कोई घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, कहीं भी हो सकता है, ठीक है। टेम्परेट साइक्लोन जो होता है, ट्रॉपिकल साइक्लोन जो होता है, इसका एरिया कम होता है, ठीक है, कम एरिया में ये होता है। लेकिन जो टेम्परेट साइक्लोन होता है उसका एरिया बहुत ज़्यादा होता है। मैंने बताया एयर मास कितना बड़ा होता है, किलो किलोमीटर किलोमीटर हज़ारों किलोमीटर में होता है, तो एरिया इसका ज़्यादा एरिया में रहता है। अगर मैं स्पीड का बात करूँगा तो ट्रॉपिकल साइक्लोन बहुत वायलेंट होता है, मैंने बताया था, तो स्पीड बहुत ज़्यादा होता है, इसका स्पीड कम होता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे कि ट्रॉपिकल साइक्लोन कहाँ पे होता है, ट्रॉपिक्स में होता है, 23 डिग्री नॉर्थ साउथ में, और इक्वेटर में नहीं रहता है क्योंकि कोरियोलिस फोर्स नहीं है। ये आपका टेम्परेट एरिया में रहता है, 30 से पैंसठ degree north and south. Clear, समझ गए? तो ये अंतर है आपका ट्रॉपिकल साइक्लोन में और टेम्परेट साइक्लोन में। ट्रॉपिकल साइक्लोन का नाम होता है, टेम्परेट साइक्लोन का उतना कोई नाम वाम नहीं होता है। क्लियर, समझ गए? सिंपल है। यूपीएससी क्वेश्चन अगर पूछेगा तो यही सबसे पूछेगा, यही सब कॉन्सेप्ट से, ठीक है। अब देखिए ट्रॉपिकल साइक्लोन हो गया, टेम्परेट साइक्लोन का और भी कुछ नाम है, वो थोड़ा देख लीजिए। टेम्परेट साइक्लोन को हम लोग मिड लैटिट्यूड साइक्लोन भी बोलते हैं क्योंकि ये मिड लैटिट्यूड में होता है, तीस से पैंसठ डिग्री नॉर्थ साउथ में, मैंने बता दिया। मिड लैटिट्यूड साइक्लोन भी बोलते हैं, ठीक है। इसको हम लोग एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन भी बोलते हैं, एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन, क्योंकि ये ट्रॉपिक्स में नहीं होता इसलिए एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन बोलते हैं, ठीक है। इसको हम लोग टेम्परेट साइक्लोन भी बोलते हैं क्योंकि टेम्परेट एरिया में होता है, ठीक है, समझ गए ना। तो एक बार यूपीएससी ने टेम्परेट साइक्लोन से क्वेश्चन पूछा है और फ्रंट से भी पूछा है, तो जब भी फ्रंट से क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, तो ये पांचों चीज़ आपको डायग्राम बनाना है। कोल्ड फ्रंट कैसे बनता है, सबसे पहले तो स्टेशनरी फ्रंट बना, फिर कोल्ड फ्रंट बना, फिर वार्म फ्रंट बना, उसके बाद ओक्लूडेड फ्रंट बना जब ओवरटेक कर रहा था, और लास्ट में डिसिपेटिंग डिसिपिटेटिंग फ्रंट बनता है, ठीक है। ये डायग्राम आपको एनसीईआरटी में बहुत अच्छे से दिया हुआ है, अभी आप कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए, एनसीईआरटी पढ़ेंगे आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। मेरा फोकस ही है कि आपको पूरा कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी रहे हर चीज़ को, सिर्फ आप रट रटिए मत, एकदम समझ समझ के पढ़िए, लंबे समय तक याद रहेगा और गलती नहीं होगा एग्जाम में, ठीक है दोस्तों, समझ गए। तो चलिए अब जो एयर मास का टॉपिक है वो थोड़ा लंबा है, ठीक है। तो अभी ऑलरेडी लेक्चर जो है आपका पचास मिनट से ऊपर हो चुका है, तो हम नहीं चाहते हैं कि ज़्यादा घंटे का क्लास हो, तो हम लोग एयर मास को नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ लेंगे। और नेक्स्ट लेक्चर में ही हम लोग अल नीनो क्या होता है, ला नीना क्या होता है, ठीक है, इंडियन ओशियन डाइपोल क्या होता है, ये सब के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्ती से पढ़िए और मन लगा के पढ़िए, टाइम बर्बाद मत कीजिए, ठीक है। मेरे साथ चलिए, हाँ आँख बंद कीजिए और एक मंत्र का जाप कीजिए, इससे आपको शक्ति मिलेगा। बोलिए ओम कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतः क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। इस मंत्र का आप जाप कीजिए, चैंटिंग कीजिए, आपको बहुत शक्ति मिलेगा। गायत्री मंत्र का भी आप चैंटिंग कीजिए, आपको अंदर से बहुत मोटिवेशन रहेगा और खूब मन लगा के आपको दिमाग फोकस होकर पढ़ाई करेंगे, ठीक है। और खूब मेहनत कीजिए, जितना आप में शक्ति है उतना पूरा खूब मेहनत कीजिए। अच्छा अच्छा खाना खाइए, ठीक है, फास्ट फूड कम खाइए, सब्जी वेजिटेबल्स ये सब खाइए, पानी पीजिए अच्छे से और मन लगा के पढ़ाई कीजिए, सफलता ज़रूर आपको मिलेगा, ऐसा भगवान के साथ हमारा विश्वास है और मंगल कामना है, ठीक है। इसी के साथ इस लेक्चर को यहीं पे एंड करता हूँ दोस्तों। नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर 8 में हम मिलेंगे कल, ठीक है। कल वही टाइमिंग होगा, साढ़े तीन सात बजे रात। आज थोड़ा लेट हो गया क्योंकि ऑफिस में थोड़ा काम था, तो अभी का क्लास तो आपको मिल जाएगा 8 बजे के आसपास रात में, लेकिन कल का क्लास आपको साढ़े सात बजे से डेली मिलेगा। और कल हम लोग जो है, कल नहीं परसों, परसों हम लोग सी सेट भी करेंगे, ठीक है। तो अपना ख्याल रखिए और मन लगा के पढ़ाई कीजिए। हम, मैं आप लोगों के लिए लाइव आऊँगा, ठीक है। तो सैटरडे को मैं लाइव क्लास लूँगा साइंस टेक का, ठीक है, साइंस एंड टेक का। तो मैं आपको टाइमिंग बता दूंगा। तो हम लोग फर्स्ट क्लास साइंस टेक का लाइव लेंगे, जिसमें साइंस टेक का क्या सिलेबस है वो बताएंगे और किस तरह से साइंस टेक मैं पढ़ाऊँगा वो बताऊँगा और कितने क्वेश्चंस आते हैं वो बताएंगे, क्या-क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो बताएंगे और फिर हम लोग पहला क्लास उसी से शुरू कर देंगे लाइव क्लास, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्ती से पढ़ाई कीजिए मन लगा के। और चैनल पे अगर पसंद अगर आपको वीडियो आ रहा है, कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है, पसंद आ रहा है तो ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे आप मोटिवेशन मिले, क्योंकि ये चैनल सिर्फ मेरा नहीं है दोस्तों, ये एक परिवार है, ये आप ही का है, ठीक है। तो हम लोग सब इसके सदस्य हैं, इसको को ग्रोथ करने में, वृद्धि करने में, और जो भी बच्चे जिस पे संसाधन की कमी है उनको इस चैनल का पहुंच मिले, ऐसा ही मेरा आशा है कि सब बच्चे पढ़ें और सब आगे बढ़ें, ठीक है। तो अपना ख्याल रखिए। God bless you, take care, bye bye.